हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियोस में हम लोग Class 8 का science में कुछ ऐसे क्वेश्चन को देखेंगे जो आपके एग्जाम यानी 10 मई को जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है, ऑब्जेक्टिव first term का एग्जाम, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा जो आपके सिलेबस पे आधारित होगा। यानी सिलेबस से बिल्कुल भी बाहर आप लोगों को नहीं पढ़ाया जाएगा। आप खुद ही सवाल, आप पहला सवाल आप देख पा रहे हैं, ये सवाल आपके सिलेबस का ही है, ठीक है। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा आज के इस वीडियोज़ में। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लीजिए। इससे होगा ये कि जब भी हम आपके लिए कोई वीडियोज़ बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाएगा। साथ ही साथ आप लोगों को मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए first term के एग्जाम के लिए यानी 10 मई को जो एग्जाम आप लोगों का होने वाला है उसके लिए हमने 60 से ज़्यादा वीडियो आप लोगों के लिए बनाया है। ये पूरे यूट्यूब पर एकमात्र ऐसा चैनल है आपका अपना Jacpur, जो Class 8 के एग्ज़ाम के लिए पूरी ज़ोर शोर से तैयारी करा रही है। बिल्कुल कोई भी हवाबाजी नहीं है। बहुत सारे चैनल तो आपको ट्रिक दे रहे हैं कि बिना पढ़े किस तरह से पास कर जाइएगा, तो उन सब झांसों में मत आइए। बिना पढ़े कोई भी पास नहीं करता है। अगर बिना पढ़े कोई पास करता तो कोई भी इंसान पढ़ता नहीं, सिर्फ एग्ज़ाम देता, ठीक है। तो मैं इन सब बातों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ, मैं सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को नॉलेज हो, ठीक है। बेकार की बातें सो मैं आप लोगों को बहुत दूर रखता हूँ, इसलिए आप लोग जाइए प्लेलिस्ट में देखिए, आप लोगों के लिए Class 8 का एक फोल्डर बनाया गया first term exam का, वहाँ 60 से ज़्यादा वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड किया गया है 10 दिनों में। पिछले 10 दिनों में 60 से ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर दिए गए हैं। यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर ज़रूर देखिए, आपको ज़रूर हेल्प मिलेगा, ठीक है। मैं गारंटी तो नहीं लेता हूं कि आपको फर्स्ट करवा दूंगा, लेकिन इतनी गारंटी है कि आप पास ज़रूर करेंगे। तो चलिए छोड़िए, वो सब बातें तो होती रहेंगी। पहले हम लोग आज का क्लास शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे होता यह है कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाता है, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आप लोगों को आसानी हो। तेल में लगी आग को किस अग्निशामक के द्वारा बुझाया जा सकता है? तो इस तरह का सवाल हमने model set में भी आपको करवाया था, जो मम्मी का एग्जाम्पल दिया था हमने कि मम्मी से पूछिएगा कि जब खाना पकाती है और उसमें कुछ पानी रह जाती है और उसमें तेल डाल दिया जाता है तो किस तरह से आग भड़कता है। तो इस प्रकार से हमने आपको बताया था कि तेल में लगी आग को जो है ना आप पानी के द्वारा नहीं बुझा सकते हैं, ठीक है। तो किसके द्वारा बुझाएंगे? तो कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा बुझाएंगे, यानी कि सी ओ टू के द्वारा, ठीक है। सी ओ टू के द्वारा हम उसे बुझा पाएंगे। अगला सवाल देखिए क्या है, दहन के लिए क्या आवश्यक है? दहन का मतलब समझते हैं, दहन का मतलब होता है जलना, दहन का मतलब जलना। तो जलने के लिए क्या आवश्यक होता है? हवा आवश्यक है, पानी है, आग है या ज्वाला है, ठीक है। तो दहन, दहन तो खुद एक आग है, दहन क्या है? खुद एक आग है, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। ज्वाला भी एक आग है, ये भी नहीं होगा। अच्छा, दहन, दहकने के लिए अगर आप पानी दीजिएगा तो कोई भी चीज़ दहकेगा नहीं, बल्कि क्या होगा, उल्टा होगा, बुझ जाएगा, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तो हवा, और हवा में क्या होता है? ऑक्सीजन होता है, यानी ओ टू होता है, और ऑक्सीजन की सहायता से क्या होती है? आग जलती है। तो दहन के लिए हम लोग पता चल गया कि दहन के लिए हमें क्या आवश्यकता होगी, ऑक्सीजन या फिर हवा, ठीक है। दोनों ऑप्शन आप लोगों का एग्जाम में हो सकता है। अगर ऑक्सीजन रहेगा तो ऑक्सीजन को टेकआउट करना है, हवा रहेगा तो हवा को टेकआउट करेंगे, ठीक है।
चलिए अगला सवाल है हमारा, किसी पदार्थ के दहन पोषक पदार्थ है। किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ, हाँ अब चलिए यह वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जैसे हम लोगों के लिए खाने के लिए पोषक पदार्थ क्या है, इंसान को जीना है, इंसान को जीना है तो वो बड़ा होगा, पहले बच्चा था फिर बड़ा होगा, फिर बड़ा होगा, फिर बड़ा होगा, फिर बूढ़ा होगा, फिर एक दिन चला जाएगा। तो इंसान को जीने के लिए क्या आवश्यकता होता है? खाना, दाल, रोटी, चावल, सब्जी, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, ये सब क्या चाहिए इंसान को चाहिए जीने के लिए। उसी प्रकार से दहन के लिए यानी आग को जलते रहने के लिए क्या चाहिए, है ना, तो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, कार्बन मोनोऑक्साइड चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए या फिर जल चाहिए। तो देखिए जल तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। अगर आग जल रही है कहीं पर, आप उसमें जल डाल दीजिएगा तो वो क्या हो जाएगा, बुझ जाएगा, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड से भी आग बुझती है, कार्बन मोनोऑक्साइड से भी कुछ नहीं, ऑक्सीजन चाहिए। का जहाँ ऑक्सीजन की हो-, मात्रा होगी वहाँ पे आग जलेगी, जहाँ ऑक्सीजन नहीं होगी आग बुझ जाएगी। फॉर एग्जांपल आपको मैं बता दूँ कि अगर आपके पास कोई मोमबत्ती जल रही है, अगर आप उसको एक ग्लास से ढक दीजिए, शीशे के ग्लास से वो मोमबत्ती, जब तक उसके अंदर ऑक्सीजन होगी तब तक तो ठीक जलेगी, उसके बाद वो अपने आप बुझ जाएगी, ठीक है। तो आप समझ गए कि दहन के लिए कौन सा पोषक पदार्थ चाहिए आग को, तो आग को जो है ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन से उसको ताकत मिलती है। समझ लीजिए कि ऑक्सीजन उसके लिए ब्लड का काम करता है, है ना। जब तक ऑक्सीजन है तब तक आग जल रही है, ऑक्सीजन खत्म, का खेल खत्म, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, विद्युत उपकरणों में लगी आग को बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक क्या होता है? तो विद्युत उपकरणों में आग को बुझाने के लिए क्या पेट्रोल डालिएगा, पानी डालिएगा? पेट्रोल तो डालिएगा तो वो तो आपको भी लपेट लेगा, है ना। पानी तो आप डाल नहीं सकते कि पानी में करंट आता है, ठीक है। अब बिजली के बोर्ड में आग लगा है, आग लगा है तो आप क्या कीजिएगा, पानी डालिएगा, पानी डालिएगा तो आप ही को करंट मारेगा, ठीक है ना। तो पानी भी मत डालिएगा, रेत डालिएगा, बालू डालिएगा, बालू डालने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा बुझाया जाता है इसको, किसके द्वारा, सी ओ टू के द्वारा। ये सब बातें एकदम ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अगला सवाल है हमारा, निम्नलिखित में से कौन दहनशील पदार्थ है? मतलब समझ रहे हैं, जलने वाला पदार्थ है। कांच, कांच दहनशील है, बताइए, दहकेगा ही, कभी नहीं दहकेगा। लोहे की कील दहकेगा, कभी नहीं दहकेगा। सीमेंट दहकेगा, कभी नहीं दहकेगा। तो क्या दहकेगा भाई, केरोसिन है आपका लास्ट ऑप्शन, तो केरोसिन ही आपका आंसर हो जाएगा। ये क्या होगा, दहकेगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन स्वतः दहन का उदाहरण है? मतलब समझते हैं स्वतः दहन, स्वतः दहन का मतलब होता है अपने आप जो है ना आग पकड़ लेता है उसमें, है ना, अपने आप क्या होगा, आग पकड़ लेगा। अच्छा, स्वतः दहन, आप हमें बताइए कि लकड़ी जो है वो स्वतः दहन होता है, लकड़ी अपने आप जलता है, अरे हम लोग जलाते हैं उसको, पटाखा अपने आप जल जाएगा, अरे हम लोग जलाएंगे तभी जलेगा या गलती से जलेगा, ठीक है ना, इनमें से तो कोई नहीं, कोई बात ही नहीं है। श्वेत फास्फोरस ये जो होता है ये अपने आप आग लग जाता है इसमें, ठीक है, ऑक्सीजन के संपर्क में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, श्वेत, श्वेत फास्फोरस। अगला सवाल हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा अदहनशील पदार्थ है? मतलब कि अदहनशील, एक होता है दहनशील, एक होता है अदहनशील। अ लगा दिया तो ये जलने वाला नहीं है, ठीक है, मतलब भड़कने वाला नहीं है, याद रखिएगा। तो लकड़ी तो जलने वाला है, दहनशील है, नहीं समझे? यहाँ पे आग लग रही है, यहाँ पे लकड़ी है तो कभी ना कभी ये लकड़ी में भी आग लग जाएगा। कोयला है, कोयला में अगर आप एक जगह आग लगा दीजिएगा, दूसरी जगह वो अपने आप बढ़ते चल जाएगा, तो वो दहनशील हुआ। पेट्रोल तो बोलिए मत, पेट्रोल तो आप अपने पॉकेट में रखिएगा और आग दूर में रहेगा तो आपको पॉकेट में आग लग जाएगा। तो ये तो तीन दहनशील पदार्थ हो गया। अब रहा पत्थर, पत्थर को भाई कितनों भी आग के पास रख लो, कितनों गर्म कर दो, वो जलने वाला नहीं है, ठीक है। तो पत्थर यहाँ पे जो है अदहनशील पदार्थ है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा कि अदहनशील पदार्थ को हम लोग किस प्रकार से छांट सकते हैं ऑप्शंस के द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, लकड़ी का जलना किस प्रकार का दहन का उदाहरण है। अब देखिए लकड़ी का जलना मंद दहन, विस्फोटक, स्वतः दहन। अब देखिए स्वतः दहन क्या होता है पता है? स्वतः दहन अभी हमने फास्फोरस वाला बताया कि उसको किसी की आवश्यकता नहीं है, ना इंसान की, ना हैवान की, ना जानवर की, वो अपने आप में आग लग जाएगा, ठीक है। तो स्वतः दहन तो होगा नहीं लकड़ी, ठीक है। विस्फोटक, क्या लकड़ी विस्फोटक है? बिल्कुल भी नहीं, ये मंद दहन के अंतर्गत आता है, यानी कि धीरे धीरे जलता है और आगे बढ़ता है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए में रखेंगे, मंद दहन में रखेंगे, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए ध्यान से। दहन की क्रिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्त आवश्यक है? यानी कि दहन करने के लिए जो आग जलता है, दहन के लिए कौन सा शर्त आवश्यक होगा, कौन सी बात आवश्यक है। एकदम सेम यही इसी प्रकार का क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाएगा एग्जाम में, लॉजिक वाला। आप सोचिएगा एकदम सॉलिड क्वेश्चन पूछेगा, एकदम छोटा छोटा क्वेश्चन पूछेगा कि रॉब, कोशिका की खोज किसने की, एकदम फेमस क्वेश्चन, तो ये सब क्वेश्चन आने वाला नहीं है, ठीक है। जो क्वेश्चन ज़्यादा फेमस हो जाता है ना वो आता भी नहीं है। तो इस तरह से क्वेश्चन लॉजिक वाला आप लोगों से पूछा जाएगा, तो इस सब क्वेश्चन आपको पढ़कर जाना है। दहन की क्रिया के लिए कौन सी शर्त आवश्यक है, ऑप्शन को पढ़िए। अदहनशील पदार्थ की उपस्थिति। अरे भैया यहाँ पे कह रहा है कि दहन, यहाँ पे कह रहा है दहन जलने की क्रिया के लिए कौन सी शर्त आवश्यक है, और आप कह रहे हैं अदहनशील पदार्थ की उपस्थिति। जब वो अदहनशीले है तो जलेगा, कभी भी नहीं जलेगा। तो पहला ऑप्शन तो पहले गलत हो गया। पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, अच्छा इसके बारे में बाद में चर्चा करेंगे, नेक्स्ट देखते हैं। वायु की अनुपस्थिति, बताइए अभी हम उतना देर से पढ़ा रहे हैं कि वायु रहेगा तो आग जलेगा क्योंकि वायु में ऑक्सीजन है। आ, ये कह रहा है कि वायु की अनुपस्थिति में दहन जलेगा, कैसे जलेगा भाई? जलेगा ही नहीं जलेगा, ये तो पहले गलत हो गया। इनमें से कोई नहीं, तो इस पर तो चर्चा नहीं करना है। अब देखिए पदार्थ के ज्वलन की ताप की प्राप्ति, यानी पदार्थ जो होता है वो अपने जलने के लिए एक, एक निश्चित ताप होता है, एक टेम्परेचर होता है। अगर वो उतना टेम्परेचर को क्रॉस करेगा तो उसमें आग लग जाएगा। अब जैसे देखते होंगे ना, कभी-कभी जंगलों में गर्मी, खूब गर्मी पड़ रही है तो आग लग जाती है। अभी हाल फिलहाल में बहुत सारे आप लोगों ने वायरल वीडियो देखा होगा जिसमें मोटरसाइकिल में आग लग जाती है गर्मी के दिनों में, कार में आग लग जाती है, चलती कार में आग लग जाती है। ये सब क्या होता है, वो पदार्थ के ज्वलन ताप को प्राप्त कर लेता है। बात को समझें, वो पदार्थ के ज्वलन ताप को प्राप्त कर लेता है। अब मान लीजिए कि एक कागज़ है रखा हुआ, पहाड़ पर एक कागज़ का ढेर है और उस पर सीधे सूर्य की किरण उस पर सीधे पड़ रही है, ठीक है, और उस कागज़ का ताप है कि अगर वो 101 डिग्री सेंटीग्रेड जैसे गया उसमें आग लग जाएगा, ठीक है, टेम्परेचर। तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, सूर्य का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जैसे ही एक सौ एक, एक सौ या एक सौ एक डिग्री टेम्परेचर पड़ेगा वो कागज़ में स्वतः क्या हो जाएगी, आग लग जाएगी। तो स्वतः आग कब लगा? ये जो कागज़, ये जो पदार्थ है, ये ज्वलन ताप की प्राप्ति कर लिया, यानी जब उसका जो ज्वलन ताप है, हर पदार्थ का एक ज्वलन ताप होता है, जब वो अपने ताप को प्राप्त करेगा वो जल जाएगा। आप लोग क्या सोचते हैं कि आप लोग जो है माचिस को जलाएं और कागज़ जल गया, है ना, आप लोग यही ना सोचते हैं, माचिस को जलाएं कागज़ जल गया। अगर ऐसा होता तो माचिस को जैसे तीली को आप जलाएं तो जो, जो, जो आग लगा है माचिस में वो आग नहीं लगता, वो माचिस को सटाने से खाली जल जाता। ऐसा नहीं है, पहले उसमें आग लगा, वो आग कागज़ को क्या किया, हिट कर रहा है, हिट करने के बाद वो जलने लगता है, यानी कि उतना टेम्परेचर उसको तुरंत मिल जाता है, है ना। तो हर पदार्थ का एक टेम्परेचर निश्चित कर दिया गया है कि इतना टेम्परेचर पे वो जलेगा, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन क्या होने वाला है, पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, हमारा आखिरी सवाल है, बढ़िया से देखिए। वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है क्या कहलाता है, ठीक है। जलन, ज्वलन ताप, ज्वाला, ज्वलनशील, दहनशील पदार्थ। देखिए पदार्थ के बारे में तो आपसे पूछा नहीं, ज्वलनशील के बारे में पूछा नहीं, ज्वाला के बारे में पूछा नहीं, तो यहाँ पे जो अभी आप उसके ऊपर वाला जो क्वेश्चन किए हैं उसी को घुमा करके पूछा है कि वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू कर देता है क्या कहलाता है, तो उसको हम लोग ज्वलन ताप कहते हैं। तो ताप के बारे में पूछा है तो ताप वाला ना आंसर देंगे। यहाँ पे देखिए वह ताप, है ना, तो ताप के बारे में पूछा तो ज्वलन वाला ताप हो गया आंसर। तो उम्मीद करते हैं कि आज का ये जो टॉप टेन सवाल था आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ हमें कमेंट करके जरूर बताइए, आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है, तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइए कीजिए कि हमारा वीडियोस बनाने का तरीका, आपको पढ़ाने का तरीका, आपको समझाने का तरीका आप हम कैसा लगता है, क्योंकि आपके बताने से हमें मोटिवेशन मिलती तभी हम आपके लिए वीडियोज़ बना पाते हैं। तो आप लोग वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दबा करके, और बताइए कॉमेंट करके कैसा लगा। अगर आप अभी तक हमारे सारी वीडियोज़ को नहीं देखें तो प्लेलिस्ट पर जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का। साठ से ज़्यादा वीडियो आप लोगों के लिए बनाकर अपलोड कर दिया गया है सभी विषयों की, तो निश्चित होकर जाइए, आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.